हाय गाइस, आज घर में कुछ मेहमान आ रहे हैं तो सोचा क्यों ना mix veg की सब्ज़ी बनाई जाए। ये बहुत ही खिली खिली और स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। इसके लिए मैंने लिए हैं आलू, गोभी और गाजर, जिनको मैंने इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। अब मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है और मैं इन सारी सब्जियों को शैलो फ्राई करूँगी। साथ ही साथ मैं इसमें एक चम्मच नमक का डाल रही हूँ ताकि सारी सब्जियों में थोड़ा सा नमक का टेस्ट आ जाए। अब मैं इनको हिलाकर अच्छे से भूनती जाऊंगी। तो दूसरी तरफ मैंने दूसरी कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है, इसका मसाला बना लेते हैं। इस पे मैंने डाल दी है हींग। जब हींग थोड़ी सी सिक जाएगी तो मैं इसमें डालूंगी एक बड़ा चम्मच जीरा। जब जीरा भी क्रैकल हो जाएगा तो इसमें डालूंगी लहसुन अदरक। ये एक गट्ठी लहसुन है और दो इंच का टुकड़ा अदरक का है जिसको मैंने बारीक कूट लिया है। अब इनको अच्छे से ब्राउन होने तक भून लूँगी। ये मैंने तीन बड़े प्याज लिए हैं जिनकी प्यूरी बना ली है और इनको भी डालकर मैं अच्छे से ब्राउन होने तक भूनूंगी। दूसरी तरफ मेरी सब्जियां अच्छे से गल चुकी हैं। अब मैं इन सारी सब्जियों को टिश्यू पेपर पर निकाल लूँगी। अब इसी कढ़ाई में, इसी तेल में मैं डालूँगी मशरूम और शिमला मिर्च। इनको भी मैंने शैलो फ्राई कर लेना है। मीडियम ही गैस रखना है और हिलाते जाना है। अच्छे से इनको भी पका लेना है हमने। दूसरी तरफ मेरा प्याज का मसाला हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी हल्दी। एक चम्मच हल्दी का डाल रही हूँ। हरी मिर्च डालूंगी स्वाद अनुसार, आप चाहे तो लाल मिर्च डाल सकते हैं। और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च का डालूंगी। सबको अच्छे से भून लूँगी। ये चार बड़े टमाटर की मैंने प्यूरी बना ली है, इसको भी डालकर अब अपने अच्छे से भून लेना है। नमक डाल देंगे। यहाँ मेरी मशरूम और ये भी सिक चुकी हैं, इनको भी हम अब निकाल लेंगे। टमाटर का मेरा मसाला 80% तक हो गया है, तो अब इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच भरकर धनिया पाउडर का, एक चम्मच ही गरम मसाला डाल दूंगी और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दूंगी हाथों से क्रश करके, और इन सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। जब मेरा मसाला अच्छे से ऑयल ना छोड़ दे तब तक इसको हमने अच्छे से भून लेना है। ये अब हो चुका है। अब मैंने दोबारा से वही बड़ी वाली कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं अपनी सारी शैलो फ्राई की हुई सब्जियों को डाल दूंगी। यहाँ मैंने लिए हैं मटर और बीन्स जिनको मैंने बॉईल कर लिया था। ये अच्छी तरह बॉईल हो गई हैं, एकदम से गल चुकी हैं। अब इनको भी मैं डाल दूंगी। अब मैं इसके ऊपर डाल दूंगी अपना भुना हुआ तड़का। इसको भी मैं सारी सब्जियों के ऊपर डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर जिसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है। इसको भी मैं डालकर सभी सब्जियों के साथ मिक्स कर लूँगी। गैस को हमने सिम पर ही रखना है। सभी सब्जियां अच्छे से मिक्स हो गई हैं, गल चुकी हैं। अब मैं इसके ऊपर डालूंगी हरा धनिया। इसको ढकने की या इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इस तरह से हमारी खिली खिली सब्जी बनकर ये तैयार होती है और बहुत ही स्वादिष्ट।